नमस्कार श्वाकत हैं फिर से आप सभी का हमारे इस चैनल पे तो आज के इस वीडियो में दिख्ञाने वालों इक छोटी सिंदन्य से कलाकार जो की रामगर जीला अंत्रगत चिदरपूर किशान महलन वासी है और चोटे से ही बच्पन से ही पेंटिंग के दुनिया में करियर को बनाने को लेके सुरू से ही चोटे से ही तरह तरह के कलाकारी घर में ही पढ़ाई के साथ करते रहता है तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरह से एक गाउं का रहने वाला बच्चा जिसकी उम्र लगबग अभी 14 साल है मात्र और इनोंने कई ऐसे चित्र बनाए हैं जो देख के आपकी भी आखे धोखा का सकती है आप भी आश्चर कर सकते हैं कि कैसे इतनी छूटी सी उम्र में बच्चा इतनी अच्छी ब्राइंग बना सकता है तो आईए मिलाते हैं आपको इस छोटे से नन्हे से कलाकार अमन कुमार से जो की बतलाएंगे क्यूं इन्हों ने पेंटिंग कोई अपना करियर के लिए चुना और किस तरह से कड़ी मेहनत के बाद आज तरह तरह के फोटो चाहें वो कोई सेलिब्रीटी हो या कोई आम पब्लिक हो पुबहू उसका पिक्चर बना देता है आमन क्या नाम है पुरा मेरा नम हम नाम कुमार है और मेरे बापा का नाम धरमेंदर नाम है और मेरी अमी का नाम सुमन देवी है और मेरे बहान भी उनकाना हमीली पुमारी है तो मैं पहले विश्कूल जाता था तो मुझे कुछ उतना नहीं आता था ता तरगेरा में किस क्लास में हो? मैं अभी जबन क्लास में पढ़ता हूँ और मेरा विश्कूल काना है मैकस पॉब्लिक स्कूल मैं वही पर जाता हूँ मेरे घर के जड़ा से दूर में मेरा इस्कूल पढ़ता है मही पर पढ़ता हूँ तो मुझे थोड़ा सा इससरी में मुझे नहीं आता था लेकिन मैंने कैसे मन में खाला कि हमको चितरकारी करना है पेंडिंग बनाना है तो मन में यह ख्याल कैसे आया मुझे यह सब बारम उतना जादा नहीं पता था लेकिन मैं दोजार अठारे के बाद चे फिर मैंने इसका थोड़ा सब धीरे धीरे प्रेक्टिस मैंने करने लगा मुझे थोड़ा सब इसमें उतना नहीं था इंटरेट लेकिन जब मैंने इसे क करने लगा अच्छे तब मुझे इंट्रेस्ट ज्यादा लगने लगा फिर मैं इसे धीरे धीरे प्रेक्टि करते करते आज मैं किसी कभी चीत्र इजली बना सकता हूं दो से धाइग घंटे में और मुझे ज्यादा कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है दो से धाइग घंटे में किसी कभी चीत्र बनाकर डिक्र देजिये का मैं मैं ने बहुत सारा क truc सकता हूं हाँ मैंने बहुत सारे चीतर बनाया है मैं जिनको दिखा सकता हूँ मैं सबसे पहले दिखाना चाहता हूँ हमारे CM की प्रिश्टर को जिन्होंने मैंने बनाया तो कुछ दिन पहले इनका ड्राइंग और मैं दुसरा ड्राइंग आपको दिखाता हूँ अपने मम्मी का यह दे यह पूरा स्टों फ को यह आप पिक्टर देख रहे ह्याद के अपनी मां का शक्ली इसमें पोर दीये हैं अपनी नन्य Caton ओँ से तो यह इनकी मां मा का इन्हों ने पिक्टर बनाया है जो आपको दिख्वार हैं यह ज्यारखन के हमारे यह कोषिरल का प्र zajorkHI सुरन्त से कि इस नन्यएं से कलाकार ने मुए और खुब्सूरत प्याइचिंग हैं जो कि आप कि आप इस कैम्य के durch यहाइच हुआ जो देखने को लग रहा है करें काफ एनों का यह इंवारो बनाया है ऐसे कई और लिए न॥ा आयों छूट्र आं जो की इस चोटे से नन्य से इपनाया है और अंब इन्होंने खुद का भी फोटो सोट बनाया है जो आप देख सकते हैं के खुद खोटो बनाया डि legislation देख सकते हैं यही अमन कुमार है जो की अपनी ही पिक्चर अपने हाथों से बनाया तो का टो फ्सक्रार है तो तो कि चानुगा मैं चानुगा इस छोटे से नने से कलतार आप लोगी सायोग करें इसे आगे बढाने में आप लोगों की जरूरत है आप लोगों को सपोर्ट करूरत है तो इसे आप सपोर्ट कि में इनको मन लगता है साथ में यह पढ़ाई करते हैं अभी सेवन प्लास में हैं और पढ़ाई में भी काफी अच्छा है काफी तेज हैं खेलकुत में इसके साथ ही आप देख सकते ही घर में जो रूम है रूम के चारो तरब क्राफ्ट क्या हुआ डिजाइन जो यहां पर हुआ आप देख सकते हैं काफी प्यारा है जो कि यह पूरा खुद से खुद ही बनाएं हैं तो इसके साथ सक और किस चीज में रूची है आपको इसके साथ मुझे ज्यादा तर मुझे आठ में ज्यादा इंट्रेस्ट मुझे लगता है और इसके साथ में पढ़ाई भी करत साथ उसके बाद मैंने धीरे-धीरे इसकेचिंग पैंटिंग अगरा मैंने इंट्रेट डाला और मैंने यह सब भी सीख लिए धीरे-धीर कोई अगर चाहें अमन जी कि तुमसे कोई अपना पिक्चर बनाए तो कैसे बनाएं मैं बना सकता हूं तो मैं अगर को मुझे फोट लिए को करना क्या होगा अपना फोटो है अमन को सेंडन करना होगा जोकि आप इस वीडियो में आप देख सकते हैं आमन नंबर है अपना फोटो वेज गे कर शक्ते हैं और सहयोग के. रूप में आप को जो भी इस छोटे से नन्हे से कलाकार को सपोर्ट करना है जो भी पुछ आपका सहयोग बन पाए तो आप इसे दे सकते हैं ताकि यह इसी तरह से अपना काम को जारी रखें और साथ में इनका पढ़ाई भी चलता रहें करताल